नमस्कार साथियों, मैं जोगेंद्र सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर आपके अपने YouTube channel SSC maker में। गुड इवनिंग सभी को, वेरी वेरी गुड इवनिंग। जो बच्चे क्लास के साथ जुड़ चुके हैं, आप सभी बच्चों से अनुरोध है एक बार आप सभी इस क्लास को शेयर कर देंगे, जिससे कि और भी जो बच्चे हैं वो क्लास के साथ जुड़े और उन्हें भी इसका लाभ प्राप्त हो। जैसा कि आप सभी को पता है, आप जो सात बजे जो करते हैं वो एनालिसिस करते हैं, थोड़ी टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से जो है क्लास लेट हुई है, उसके लिए माफी चाहते हैं। और आप सभी को पेन पेपर लेकर बैठना है। जो बच्चे एग्जाम देने जाने वाले हैं, तीनों शिफ्ट के क्वेश्चन जो है हम यहां पर करने वाले हैं। तीनों शिफ्ट में जो क्वेश्चन आए हैं उन्हें हम यहां पर करेंगे, थोड़ा बेहतर ढंग से करेंगे, जिससे कि आपको प्रॉपर याद रहे क्या आपने किया है और क्या आपको करना है। याद रखिएगा और एक बार इस क्लास को शेयर और लाइक जरूर कर दीजिए, ठीक है। पहला क्वेश्चन है, कौन सा त्योहार असम में मनाया जाता है? असम में कौन सा त्योहार मनाया जाता है, यह प्रश्न था। आज से पहले जो है कई बार मैंने इसके बारे में बताया है, आज सुबह भी बताया था, तो ये आपको याद रखना है। साथ में आपको कुछ और जो प्रदेश है उनके जो है त्योहार आपको कमेंट में लिखकर बताने हैं। जैसे है एक आपका अरुणाचल प्रदेश, कौन सा? अरुणाचल प्रदेश, इसका त्योहार आपको लिखकर बताना है। आंध्र प्रदेश, इसका जो त्योहार है ये आपको कमेंट में लिखकर बताने हैं। और कर्नाटक के त्योहार जो हैं ये आपको कमेंट में लिखकर बताने। कौन सा त्योहार असम में मनाया जाता है, ये आपका ऑप्शन दिया था बिहू, तो याद रखिएगा ये जो है कहां मनाया जाता है, ये लोक नृत्य है और त्योहार भी है। ये कहां मनाया जाता है? ये मनाया जाता है आपके आसाम में, तो ये आपको याद रखना है। अच्छा, एक चीज और याद रखिएगा, आसाम में एक नृत्य है जो कि शास्त्रीय नृत्य है, क्या नाम है उसका? तो याद रखिएगा सत्रिया। कौन सा है? सत्रिया। तो ये आपको याद रखना है। कमेंट में आठ शास्त्रीय नृत्य कौन कौन से हैं कमेंट में लिखकर बताइए, क्योंकि ये क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। आठ और कहां कहां हैं ये, तो ये आपको बताना, ठीक है। इसके अलावा और कौन कौन सा त्योहार है इसका, तो याद रखिएगा एक है आपका बागुरुम्बा। कौन सा? बागुरुम बागुरुम्बा, तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा एक और त्योहार जो आपको याद रखना है वो है आपका भोर नृत्य। कौन सा? भोर नृत्य, तो ये आपको याद रखना है। ये कहां के? ये असम के हैं। कहां के? आसाम के हैं। एक है आपका बैसागु, कौन सा? एक याद रखिएगा बैसागु, ये भी यहीं का है, तो ये आपको रखना है। इसके अलावा आपको एक और जो याद रखना है वो है ओजपाली, सुबह बताया था, याद रखिएगा कौन सा? ओजापली, तो ये आपको याद रखना है। एक और मोस्ट इंपॉर्टेंट है जो आपको याद रखना है वो है अंबुबाची मेला। कौन सा? अंबुबाची मेला, तो ये आपको याद रखना है। कौन सा? अंबुबाची मेला, तो ये आपको याद रखना है। अगर आप अरुणाचल प्रदेश की बात करें, क्योंकि जब आसाम पहुंचा तो अरुणाचल प्रदेश से भी क्वेश्चन पूछेगा, तो याद रखिएगा अरुणाचल प्रदेश में जो मनाए जाते हैं वो है आपका एक पोंग। कौन सा है? एक हो जाएगा आपका पोंग, तो ये आपको याद रखना है। एक है दामिड़ा, याद रखिएगा कौन सा?
मीणा, तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा जो आपको यहां पर याद रखना है वो है आपका बांचो। कौन सा? बांचो, तो ये आपको याद रखना है। और एक आपका तापू, तो ये आपको याद रखना है कहां के हैं? अरुणाचल प्रदेश के हैं। अगर हम बात करें आंध्र प्रदेश की, किसकी? अगर हम बात करें आंध्र प्रदेश की तो एक याद रखिएगा गोबी नृत्य। कौन सा? एक हो जाएगा आपका गोबी नृत्य, ये आपको याद रखना है। एक जो आपको याद रखना है वो हो जाएगा आपका धमाल। कौन सा? धमाल। एक हो जाएगा मथुरी, याद रखिएगा उत्तर प्रदेश का नहीं है ये, मथुरा से समझ के उत्तर प्रदेश में लगाओ, कंफ्यूजन होगा, याद रखिएगा मथुरी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। और एक है आपका बाथा कंपा। कौन सा? बाथा कंपा, ये आपको याद रखना है कहां का है, ये है आपके आंध्र प्रदेश का। कर्नाटक का जो आपको जरूर याद रखना है वो है आपका यक्षगान। कौन सा? यक्षगान, ये आपको जरूर याद रखना है। एक है गुल्लू और एक है कुनीठा, या डुल्लू कनीथा भी आता है, तो याद रखिएगा एक है कुनीथा एक है गुल्लू, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। कौन सा? कुनीथा, ठीक, तो ये आपको याद रखना। इस्लाम में जुम्मे की नमाज कब पढ़ी जाती है? इस्लाम जो धर्म है उसमें जुम्मे की नमाज कब पढ़ी जाती है? एम विशाल, बहुत अच्छे। भरतनाट्यम तमिलनाडु में है, मतलब मनाया जाता है, मतलब उसका लोक शास्त्रीय नृत्य है। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का है, सत्रिया असम का है, कथकली केरल का है, मोहिनीअट्टम भी केरल का है, कथक उत्तर प्रदेश का है, उड़ीसी उड़ीसा का है, और एक है मणिपुरी जो मणिपुर का है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। जुम्मे की नमाज जो है ये कब होती है? तो याद रखिएगा ये होती है शुक्रवार को। कब होती है? तो ये होती है शुक्रवार को, तो ये आपको याद रखना है। समूह सत्रह तत्वों में उपस्थित संयोजकता इलेक्ट्रॉन क्या है? तो देखो संयोजकता इलेक्ट्रॉन कौन से हैं? तो याद रखिएगा इसमें है सात संयोजकता इलेक्ट्रॉन, यानी कि जो इसे अगर आप अंग्रेजी में देखें तो बैलेंस इलेक्ट्रॉन कितने हैं। अगर ये मतलब पूछा जाएगा, पूछा ये नहीं गया था बैलेंस इलेक्ट्रॉन जो है ये कितने हैं, तो याद रखिएगा ये सही है। पूछा है आपसे संयोजकता कितनी है, पूछा क्या है, संयोजकता कितनी है, बैलेंसी इसकी कितनी है, तो याद रखिएगा एक। क्या हो जाएगा, इसकी बैलेंसी है एक, इसके अंतिम जो कोष है उसमें जो इलेक्ट्रॉन है उनकी संख्या है सात, तो वो हो जाता है आपका बैलेंस इलेक्ट्रॉन, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। और संयोजकता कितनी है, संयोजकता है एक, तो ये आपको याद रखना है। अगला, किस प्रकार का विलयन नीले लिटमस को लाल कर देता है? क्या पूछ रहा है, पूछ रहा है किस प्रकार का विलयन है जो नीले लिटमस को क्या है, क्या कर देता है, लाल कर देता है, ठीक है। चलिए देखिए याद रखिएगा अगर पीएच की हम बात करें या पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन या पावर ऑफ हाइड्रोजन हाइड्रोजन की अगर हम बात करें तो अगर ये किसी भी विलयन का साथ होता है तो ये क्या होता है, तब ये होता है उदासीन, तो ये आपको याद रखना है। साथ में याद रखिएगा अगर इसे हम चौदह तक बढ़ाएं तो ये हो जाता है आपका क्षारीय, और अगर इसे जीरो तक घटाएं तो ये हो जाता है आपका अम्लीय। याद रखिएगा पीएच पैमाना कभी भी आपसे पूछा जाए कि जो पीएच पैमाना है ये कितना है, तो याद रखिएगा जीरो से चौदह तक। कितना? जीरो से चौदह तक जो है ये पीएच पैमाना होता है, तो ये आपको याद रखना है। कौन सा विलयन है जो नीले लिटमस को लाल करेगा, तो ये हो जाएगा आपका अम्लीय विलयन। कौन सा? अम्लीय विलयन। और याद रखिएगा अम्लीय विलयन कितने से कितने तक होगा? जीरो से लेकर सात तक, मतलब जीरो से सात के बीच, है ना, ठीक है, जीरो से सात तक, सातवां नहीं है, सात तक मतलब छह, छह के बाद नहीं है। चलो जीरो से छह लिख देता हूं वरना तुम दिक्कत हो जाओगे। छह या फिर छह पॉइंट में भी जो है सात तक, है ना, गड़बड़ कर दोगे तुम ऐसे भी। आ, याद रखना सात से कम, ये सही है। विलयन कितना होता है? सात से कम, सात से जो भी कम है वो होता है आपका अम्लीय, तो ये आपको याद रखना, ठीक है। सात से कम का मतलब ये है, ऑप्शन में दिए गए थे आपके आठ, नौ और छह शायद, तो जो भी सात से कम है वो इसका आंसर हो जाएगा, जो भी पीएच का मान दिया गया था, ठीक है। यामोत्तर रेखा भारत के कितने राज्यों से होकर गुजरती है? क्वेश्चन ये था कि जो, चलो मैं बताता हूं क्वेश्चन क्या, पहले ये जो पांच राज्य हैं ये देख लीजिए कौन कौन से हैं। तो ये है आपका यूपी, एक है आपका एमपी, तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा आपको याद रखना है छत्तीसगढ़, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। कौन सा? आंध्र प्रदेश, तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन था कि उत्तर प्रदेश में किस जगह से, उत्तर प्रदेश में किस जगह से जो है यामोत्तर रेखा गुजरती है, तो याद रखिएगा ये उत्तर प्रदेश में एक जगह है नैनी, जो कि कहां पर है, जो कि प्रयागराज के पास में है। कहां पर है? प्रयागराज के पास में है, वहां से ये गुजरती है, तो ये आपको याद रखना है। क्लास को लाइक और शेयर जरूर करना है, ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक जो है आपको इस क्लास को पहुंचाना है, इसके लिए आपको इसे लाइक और शेयर करना है। कितने स्टेट हैं? टोटल स्टेट हैं ये पांच, ठीक है, एक दो तीन चार पांच, ठीक है, तो ये आपका रखना है। मधुमक्खी के काटने पर क्या लगाने से दर्द में राहत मिलती है? ये एक क्वेश्चन था, सुबह भी पूछा गया था, है ना, मतलब सुबह की शिफ्ट का क्वेश्चन है। मैंने बताया था कि इसका प्रॉपर जो क्वेश्चन क्या है बच्चे नहीं बता पा रहे हैं, बाद में बच्चों ने लिख के भेजे हैं। <clears throat> तो उसके आधार पर जो है प्रश्न है, मधुमक्खी के काटने पर क्या लगाने से दर्द में राहत मिलती है? तो याद रखिएगा ये है आपका बेकिंग सोडा। क्या हो जाएगा? ये हो जाएगा आपका बेकिंग सोडा, तो ये आपको याद रखना है, ये हो जाएगा आपका NaHCO3। अच्छा, बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र ये है, इसे जैसे आपका होता है calcium, sodium, sodium carbonate, sodium bicarbonate, है ना, आपको बताना ये क्या है। वैसे मैंने, चलो ठीक है, बताओ इसका क्या हो जाएगा, ये आपको बताना NaHCO3 को क्या कहेंगे। जैसे जिप्सम है, जिप्सम कैल्शियम सल्फेट होता है CaSO4, जिसके साथ दो एच टू ओ यानी दो जल के अणु होते हैं ना, उसी तरह से बताना है इसका सही जवाब क्या हो जाएगा। याद रखिएगा C A S O four two H two O, अगर इसे गर्म करें, अगर इसे गर्म करें तो क्या बनेगा? तो याद रखिएगा C A S O four dot half H two O, यह बनेगा आपका पीओपी। क्या बनेगा? पीओपी यानी प्लास्टर ऑफ पेरिस। और ये क्या है? ये है आपका जिप्सम। ये क्वेश्चन कई बार आया है और जैसा कि आपने ध्यान दिया हो कई क्वेश्चन आपके रिपीट हुए हैं अलग अलग शिफ्ट में। कुछ क्वेश्चन पहली और दूसरी शिफ्ट में सेम रिपीट हुए, कुछ क्वेश्चन पहली जो पहले दिन जो एग्जाम था, दे दूसरे दिन या तीसरे चौथे बार जो एग्जाम था, चौथी दिन में या फेज वन में जो क्वेश्चन थे उन्हें जो है अब वो रिपीट भी कर रहा है, इसलिए आपके लिए क्वेश्चन बहुत ज्यादा जरूरी हो जाते हैं, याद रखिएगा। <clears throat> क्वेश्चन है पंचायती राज व्यवस्था की शुरुआत किस राज्य से हुई? यह क्वेश्चन कहां जो है कई बार मैंने कराया है, जो आपकी मैराथन वगैरह है उनमें यह क्वेश्चन मैंने कराए हैं, तो क्रैश कोर्स भी मैं कराए हैं। क्रैश कोर्स आपको जो है दिया गया है प्रॉपर आपके यूट्यूब चैनल पर ही है, पूरा फ्री में ही है, क्रैश कोर्स है, gs का है और आपका science का है, दोनों क्रैश कोर्स करके जरूर जाइए आपके एग्जाम में, क्योंकि क्वेश्चन वहां से डायरेक्ट मिल रहा है। साथ में आपके लिए श्योर सिलेक्शन बैच भी है जो कि आप जो है ज्वाइन कर सकते हैं SSC maker के ऐप पर जाकर। वहां आपको जीरो से एडवांस लेवल की जो है science पढ़ाई गई है और उसमें आपको बताया गया है कि इसके अलावा और भी अगर कोई क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में अपर लेवल का कोई एग्जाम है तो उनमें जो है ये काम आने वाले हैं, इसलिए आपको इसे जरूर ज्वाइन करना है, ठीक है। राज्यसभा के पदेन सभापति कौन होते हैं? तो याद रखिएगा ये हो जाएंगे आपके राष्ट्र उपराष्ट्रपति। कौन हो जाएंगे? ये हो जाएंगे आपके उपराष्ट्रपति। तो ये आपको याद रखना है। अच्छा, इसका जवाब हो जाएगा आपका नागौर। कहां? नागौर। नागौर कहां पर है? तो ये है आपके राजस्थान में। इसका उद्घाटन किसने किया है? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। <clears throat> अगर पूछा जाए तो किसने किया है? पंडित जवाहरलाल नेहरू। एक चीज और जो आपको याद रखनी है, यह कब हुआ है? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ। कब? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ। पंचायती राज से रिलेटेड जो चीज है वो सुबह वाली मीट जो शिफ्ट है उसमें मैंने बताई है। अगर आप चाहें तो मैं दोबारा उसे रिपीट कर सकता हूं। अगर आप सुबह से देख सकते हैं तो सुबह से देख लीजिए, कमेंट में लिखकर बताइए करना क्या है, ठीक है। चलो ये आपको याद रखना है, कमेंट में लिखकर बताइए। दूसरा जो पंचायती राज जो व्यवस्था है, जो पंचायती राज गठन हुआ था दूसरा, वो किस राज्य में हुआ है, ये आपको बताना है, ठीक है। हाँ चलिए, जो उपराष्ट्रपति हैं इनके बारे में आपको जरा थोड़ा सा जान लेना है और पंचायती राज के बारे में बहुत टाइम से बताया है। मैंने कहा है जब तक सारे क्वेश्चन पंचायती राज के नहीं आ जाएंगे तब तक पंचायती राज से क्वेश्चन आपके पूछता ही रहेगा और जो है उन्हें आपको याद रखना है, ठीक है।
बेटा अगर जब प्रॉपर क्लासेस चल रही होती ना, अगर उस समय तुम ठीक से पढ़ लेते ना, तो आज इन सब की नौबत ना आ रही होती, है कि नहीं? जब कहा जा रहा था ना पढ़ो, तमीज से पढ़ो, एग्जाम पास आ रहा है, एग्जाम बैंड बजा देगा, तो जब तुमने बैंड बजवा ली ना अपनी, तब तुम्हें लग रहा है कि अरे यार ये क्या हो रहा है, है कि नहीं? चलो बहुत बढ़िया। याद रखना जो उपराष्ट्रपति है, भारत का उपराष्ट्रपति होगा, यह किस आर्टिकल में है? तो आर्टिकल 63 में। किसमें? आर्टिकल 63 में। अभी प्रेजेंट में कौन है? तो याद रखिएगा प्रेजेंट में है जगदीप धनखड़, ठीक है। तो यह आपको याद रखना है। साथ में याद रखिएगा अगर उपराष्ट्रपति की बात करें कि ये जो पदेन सभापति हैं, राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? उपराष्ट्रपति होते हैं। किस आर्टिकल के तहत? तो आर्टिकल 89 के तहत। किसके? आर्टिकल 89 के तहत। तो ये आपको याद रखना है। इनके लिए निर्वाचक मंडल होता है आर्टिकल 66। और याद रखिएगा इनके लिए जो शपथ का प्रावधान है ये दिया, निर्वाचक लिख देता हूं मैंने, है ना, निर्वाचक, और ये तो इनका पद है, ठीक। तो ये आपको याद रखना है आर्टिकल 69, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। एक आर्टिकल 67 भी है, याद रखिएगा, कौन सा? 67। इसमें क्या है? इसमें इनके टर्म जो पदावधि है उसके बारे में बात की गई है कि पद ग्रहण करने की तारीख से पांच वर्ष तक जो है ये आ, आ, पांच वर्ष तक अपने पद पर रहेंगे जब तक कि इन्हें राज्यसभा में कोई प्रस्ताव लाकर हटा ना दिया जाए, ठीक है। तो ये आपको याद रखना। इतनी चीजें समझ में आ गई हैं तो कमेंट में लिखकर बताओ कि समझ में आ गई हैं, फिर हम जो है आगे चलने वाले हैं, ठीक है। इतना समझ में आ गया? चलिए, अच्छा, बारी दोआब किन दो नदियों के बीच में है? तो याद रखिएगा जो बारी दोआब है ये है आपके रावी और ब्यास। याद रखिएगा सुबह बताया मैंने, किसके? रावी और ब्यास के बीच में जो नदी है उनके बीच के दोआब को जो है क्या कहते हैं? इसे कहते हैं बारी दोआब। इसके लिए देखिए कुछ मैप है, ठीक है, ये एक मैप है, पहले इसे देख लीजिए, उसके बाद जो है हम आगे की चीज को डिस्कस करने वाले हैं। देखो पहले नदियां देख लीजिए कौन सी कहां बहती है, ठीक है। ये क्या है? ये है इंडस यानी कि सिंधु नदी, ठीक है। ये कौन सी है? ये है झेलम, ये आपको याद रखनी है। ये है चेनाब, कौन सी? ये है चेनाब गुजरात, तो ये आपको याद रखनी है। याद रखिएगा ये है आपकी रावी, कौन सी? कौन सी? ये है आपकी रावी, वो गुजरात नहीं है वो, ठीक है, इसे छोड़ देना। और ये क्या है? ये है आपकी ब्यास, क्या हो जाएगी? ये नदी है आपकी ब्यास और ये है आपकी सतलज। तो ये पांच नदियां हैं, ये आपको याद रखनी है। एक दो तीन चार पांच, टोटल पांच छह नदियां हैं, ठीक है, पंजाब में। तो ये आपको याद रखनी है। और ये पंजाब जो है ये भारत और पाकिस्तान दोनों के पंजाब को मिला के जो है ये नक्शा है, तो ये आपको याद रखना है। यहां पर कोई बाउंड्री नहीं है, ठीक है, अभी फिलहाल के लिए, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है।
ये यहां पर है इतने हिस्से में, ठीक। चलिए अब कौन से दोआब से कौन सी चीज बनती है ये पूछ लेते हैं, क्योंकि देख लेते हैं क्योंकि आपके एग्जाम में आती है। चलिए यहां पर कमेंट में लिखकर बताइए, जो बच्चे सुबह थे वो तो आपको बताना ही है, जो नहीं थे वो ध्यान से सुनिए। चलिए बताइए जरा, इंडस यानी सिंधु और जो झेलम है, इन नदियों के बीच के आपको क्या कहते हैं? अगर बात की जाए आपके झेलम किसकी, अगर बात की जाए आपके झेलम और चेनाब की, झेलम और चेनाब के बीच की जो नदियां हैं इनके बीच के दो आपको क्या कहते हैं? अगर बात करें चेनाब और रावी, रवि, इन दोनों मतलब रावी नदी, चेनाब और रावी, अगर इन दोनों के बीच के दो आपकी बात करें तो इसे क्या कहते हैं? अगर बात करें रावी और ब्यास, कौन सा? रावी और ब्यास, इन दोनों के बीच के दो आपको क्या कहा जाता है? कमेंट में लिखकर बताइए। और ब्यास और सतलज, ब्यास और सतलज के बीच में जो है इसे क्या कहते हैं, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना। देखो याद रखिएगा, इसे कहते हैं सिंध सागर दोआब। क्या बोलते हैं इसे? बोलते हैं सिंध सागर दोआब। तो ये आपको याद रखना है, झेनब और झेलम और चेनाब के बीच को कहते हैं जेच। कौन सा? जैच दोआब। तो ये आपको याद रखना है। चेनाब और रावी के बीच को कहते हैं रेचना। कौन सा? रेचना दोआब। तो ये आपको याद रखना है। अगर रावी और ब्यास के बीच की बात करें तो इसका सवाल आपसे पूछा है और यह है आपका बारी दोआब। क्या हो जाएगा? बारी दोआब। ब्यास और सतलज के बीच के दोआब की बात करें तो याद रखिएगा यह हो जाएगा आपका बिष्ट दोआब। क्या हो जाएगा? बिष्ट दोआब। ये याद रखिए, ये चीज आपसे फिर पूछी जाने वाली है। आज आपसे रावी पूछा है, बिष्ट, रेचना, जेच और सिंध सागर अभी आपसे पूछने को रह गए। एक बार कमेंट में लिखकर बताइए किशन गंगा नदी जो है ये किस नदी की सहायक नदी है? ठीक है, चलिए बढ़िया, ये हो गया ना पूरा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आपका पाचन तंत्र का वह भाग जहां कोई पाचन नहीं होता। पाचन तंत्र का वह भाग जहां कोई पाचन नहीं होता, और इसमें जो ऑप्शन दिया गया था वो ऑप्शन था आपका घेंगा। कौन सा? वो ऑप्शन था आपका घेंगा। इसे एक और नाम से जो है जान सकते हैं और वो हो जाएगा आपका अन्न प्रणाली। कौन सा? अन्न प्रणाली। तो ये आपको याद रखना है। कौन सा? अन्न प्रणाली, घेंगा। घेंगा रोग होता है ना, यहां होता है, ये वाला जो हिस्सा होता है अन्न प्रणाली है, यहां पर कोई पाचन नहीं होता है। पाचन क्रिया में जो भी भाग लेता है उसमें यहां पर जो है, जो घेंगा जो है, यहां पर कोई पाचन, जो अन्न प्रणाली है इसमें कोई पाचन जो है नहीं होता है। तो ये आपको याद रखना है। ओजोन परत के लिए जिम्मेदार गैस कौन सी है? जो ओजोन परत है इसके लिए जिम्मेदार गैस जो है वह कौन सी है, यह आपको कमेंट में लिखकर बताना था। मतलब अभी यहां पर कमेंट में लिखकर बताइए, वहां यह क्वेश्चन पूछा गया था। और इसका जो सही जवाब हो जाएगा यह हो जाएगा आपका क्लोरो फ्लोरोकार्बन।
क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स। तो ये आपको याद रखना है। कमेंट में जो है लिखकर बताइए क्लोरोफ्लोरो क्लोरोफ्लोरोकार्बन में कौन कौन सी जो गैसें हैं ये आती हैं। क्लोरोफ्लोरोकार्बन में कौन कौन सी गैसेस आती हैं ये आपको कमेंट में लिखकर बतानी है। याद रखिएगा ओजोन क्षरण के लिए जो है एक प्रोटोकॉल लाया गया था, कौन सा था? तो याद रखिएगा वो था आपका मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। क्या था? वो था आपका मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। तो ये आपको याद रखना है। कमेंट में लिखकर एक बात बताइए, ये जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है ये कब लेकर आया गया था? जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है ये कब लेकर आया था, ये सभी को मानना जरूरी है, तो ये भी आपको याद रखना है। ठीक, <clears throat> बढ़िया। 2017 में कौन सा मौलिक अधिकार जोड़ा गया है? 2017 में कौन सा मौलिक अधिकार जोड़ा गया है ये आपसे पूछ रहा है। तो याद रखिएगा यहां पर पूछ, जो ऑप्शन में था वो था right to privacy, right to privacy, निजता का अधिकार। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कौन सा था, निजता का अधिकार जो है इसे भी मौलिक अधिकार में जोड़ा गया है 2017 में, निजता का अधिकार। तो ये आपको याद रखना है। ठीक है, अच्छा कमेंट में लिखकर यह बताइए, अगर आपसे यह क्वेश्चन पूछा जाए, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि शुद्ध वायु का अधिकार आपका मौलिक अधिकार है या नहीं, तब आपको क्या आंसर होगा कमेंट में लिखकर बताना। निजता का अधिकार आपका मौलिक अधिकार है, तो ये आपको याद रखना है। ठीक है, मौलिक अधिकार से संबंधित जो चीजें हैं वो आपको, ओके कहां गया, चलिए आगे देखते हैं। ठीक है, इससे रिलेटेड एक चीज और है जो कि मैं दिखाने वाला था, एक मिनट देखते हैं। ठीक है, कहां पर है, चलिए आगे देख लेंगे इसे। ठीक है, इस हिस्से को देखना है, पर इसे अभी आगे देखते हैं, फिलहाल इन पर ध्यान देते हैं। चलिए, आठवीं अनुसूची में कौन सी भाषा शामिल नहीं है? आपसे क्वेश्चन पूछा गया है जो आठवीं अनुसूची है इसमें कौन सा जो आ, भाषा है वह शामिल नहीं है। आठवीं अनुसूची में क्या है? तो याद रखिएगा आठवीं अनुसूची में है भाषाएं। क्या है? आठवीं अनुसूची में है भाषाएं। एक बार कमेंट में जो बारह की बारह अनुसूचियां हैं उनमें कोई किस अनुसूची में क्या है कमेंट में लिखकर बताना है। रोज मैं इससे रिलेटेड कुछ ना कुछ आपको बता रहा हूं क्योंकि ये आपके एग्जाम में डेली पूछा जा रहा है, किसी ना किसी शिफ्ट में आपसे पूछ ही रहा है, इसलिए आपको उसे ध्यान से देखना है। लिख लीजिए तो और भी अच्छा है। एक से लेकर बारह तक जितनी भी अनुसूचियां हैं उनके बारे में लिखकर बताइए। साथ में जो है आपको लिखकर बताना है कि मूल संविधान में जो है कितनी अनुसूचियां हैं, और आज तो बारह है तो ये तो आपको याद ही रखना है। ठीक है, चलिए इसमें कौन सी थी नहीं है, तो याद रखिएगा एक आपके ऑप्शन में दी गई थी अवधि। कौन सी? एक आपके ऑप्शन में दी गई थी अवधि, तो ये आपको रखना है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ओर से जो भाषाएं हैं, जो मतलब उसकी वेबसाइट पर जो भाषाएं तो मैंने उसी की वेबसाइट से ली है, तो ये देख लो कौन कौन सी है। तो याद रखिएगा ये है आपके समय, वैसे पीडीएफ में ये आपको मिल जाएगी। किसमें? पीडीएफ में ये आपको मिल जाएगी, तो ये आपको याद रखना है। ठीक है, वैसे मैं बड़ा करके दिखाऊं, देखिए, चलिए देखते हैं कौन कौन सी भाषाएं हैं, ठीक है। सबसे पहली भाषा है असमिया, याद रखिएगा कौन सी, एक है असमिया, राज्यसभा राज्य क्षेत्र है, भारतीय भारत और संघ और उसके राज्य क्षेत्र पहले में, दूसरे में वेतन, तीसरे में शपथ, चौथे में राज्यसभा की सीटें, पांच में एससी एसटी के लिए प्रबंधन, छठी में एएमटीएम यानी कि असम, मेघालय, त्रिपुरा, मिजोरम के लिए एससी एसटी का प्रावधान, ठीक है। छह सात में हो जाएंगे आपके विषयों का बंटवारा, जिसमें संघ, राज्य और समवर्ती सूचियां दी गई हैं। समवर्ती सूचियां कहां से ली गई हैं, तो याद रखिएगा समवर्ती जो सूचियां हैं ये ली गई हैं आपकी कहां से, ओ सॉरी ऑस्ट्रेलिया से, तो ये आपको रखना है। बाकी संघ और राज्य क्षेत्र की जो अनुसूचियां हैं ये कहां से ली गई हैं, तो याद रखिएगा ये ली गई हैं आपके 1935 के भारत शासन अधिनियम से, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। आठ में है आपकी भाषा है, नौ में है भूमि सुधार, दस में है आपका दल बदल का कानून, ग्यारह में है आपका पंचायत, बारह में है नगर पंचायत या नगर पालिका, ठीक। तो ये आपको याद रखना है। एक है असमिया, दूसरा उड़िया, उर्दू, कन्नड़, कश्मीरी, लिख लो, वैसे ये पीडीएफ में मिलेगा भी आपको, कोंकणी, गुजराती, डोंगरी, तमिल, तेलुगु, नेपाली, पंजाबी, बांग्ला, बोडो, बोडो, मणिपुरी, मराठी, मलयालम, मैथिली, संताली, संस्कृत, सिंधी और हिंदी। याद रखिएगा ये 22 भाषाएं हैं, तो आपको इन 22 भाषाओं को जो है याद रखना है। क्या करना है आपको, इन 22 भाषाओं को जो है याद रखना है, याद रखिएगा इन्हें, ठीक है। चलिए बढ़िया, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है आपका ये, मानव शरीर में लिम्फ या लसिका, मानव शरीर में लिम्फ या लसिका जो है इसका कार्य क्या है मानव शरीर में, ये आपको बताना है। किसका, लिम्फ या लसिका का मानव शरीर में क्या काम है, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है। बढ़िया, बहुत अच्छे शंकर बिट्टू, बहुत बढ़िया। और आप सभी को इस क्लास को शेयर करना है, साथ में जो है आप सभी को कमेंट में लिखकर यह भी बताना है कि जो आपके, अगर आपने आज एग्जाम दिया था तो और कौन कौन से क्वेश्चन जो है आपके एग्जाम में आए थे, जिससे कि उनके आंसर यहीं पर किए जा सके। मानव शरीर में लिम्फ का जो प्रयोग है ये क्या है, तो याद रखिएगा जो, एक मिनट यहां कुछ क्वेश्चन रह गए, जैसे बाष्पोत्सर्जन की हानि, इससे एक हानि क्या हो जाती है, तो याद रखिएगा पौधे जो है मुरझा जाते हैं। क्या हो जाता है, पौधे मुरझा जाते हैं, तो ये आपको याद रखना है। याद रखिएगा पौधों का मुरझाना, पौधों का मुरझाना क्या है, इसकी एक हानि है बाष्पोत्सर्जन की। अधिक अधिक से मतलब आवश्यकता से अधिक अगर बाष्पोत्सर्जन होता है तो जो पौधे हैं वो मुरझा जाते हैं। ये आपके ऑप्शन में था, तो ये आपका सही जवाब हो जाएगा। जनरेटर के उपयोग में ऊर्जा का रूपांतरण, जब जनरेटर का उपयोग किया जाता है तब कौन सी ऊर्जा किसमें बदलती है, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है। अच्छा, कुछ क्वेश्चंस और हैं जिनके जवाब आपको कमेंट में लिखकर बताने हैं, क्योंकि वो आपसे पूछे जाने वाले। सेल जो है, जो सेल होता है, है ना, जो टीवी वगैरह में जो आप इस्तेमाल करते हैं, रिमोट वगैरह में जो लगाते हैं ना, वो घड़ी वगैरह में भी होता है। आपको बताना है कि जो सेल है, सेल है ये किस ऊर्जा को किसमें बदलता है। साथ में जो है आपको कमेंट में लिखकर बताना है जो मोटर है ये किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलती है। साथ में आपको एक चीज और जो कमेंट में लिखकर बतानी है वो ये कि अगर स्पीकर की बात करें तो ये किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलता है। साथ में अगर बात करें आपके माइक्रोफोन की, किसकी, माइक्रोफोन की बात करें तो ये किस ऊर्जा को किस ऊर्जा में बदलता है, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है। इसमें क्या होता है, इसमें यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में बदलती है। क्या होता है, इसमें जो यांत्रिक ऊर्जा है ये क्या होती है, ये यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में बदल जाती है। यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित हो जाती है, ऊर्जा में रूपांतरित हो जाती है। तो ये आपको याद रखना है, ठीक। चलिए <clears throat> अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है आपका मानव शरीर में लिम्फ या लसिका का कार्य क्या है। तो याद रखिएगा पहला कार्य जो आपको यहां याद रखना है वो है आपका अंतरकोशीय अव, रुक जाओ, अंतरकोशिकीय क्या हो जाएगा, याद रखिएगा अंतरकोशिकीय अवकाश से लसिका, लिम्फ जो है इसे लसिका भी कहते हैं, ठीक है। अंतरकोशिकीय अवकाश से अतिरिक्त द्रव्य को, से अतिरिक्त द्रव्य को वापस जो है रक्त तक में लौटाना, ठीक है। अतिरिक्त द्रव्य को, द्रव को, द्रव्य नहीं सॉरी, द्रव को क्या होता है, वापस रक्त में लौटाना, ठीक है, को वापस रक्त में लौटाना, ये इसका एक कार्य है, ठीक है। इसके अलावा इसका एक कार्य कौन सा है, तो याद रखिएगा इसके अलावा इसका एक और कार्य जो आपको याद रखना है वो है लसिकाणु। क्या होता है, जो लसिका अणु है या जो लसिकाणु है ये शरीर में या शरीर की संक्रमण से रक्षा करते हैं। क्या करते हैं, शरीर की संक्रमण से रक्षा करते हैं, संक्रमण से रक्षा करते हैं। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा एक और जो भी आपके ऑप्शन में होगा वो सही हो जाएगा। इसके अलावा एक और जो है वो याद रखिएगा पाचित या अवशोषित ऊष्मा, पाचित या अवशोषित ऊष्मा याद रखो, क्या हो जाएगा, पाचित या जो अवशोषित, जो पची है ऊष्मा या जो ऊष्मा अवशोषित की है उसे जो है, सॉरी अवशोषित वसा को, ठीक है, अवशोषित वसा को, सॉरी ऊष्मा नहीं है, अवशोषित वसा को क्षुद्रांत तक ले जाना, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। कौन सी, क्षुद्रांत, याद रखिएगा क्या हो जाएगा, क्षुद्रांत से रक्त तक ले जाना, ये आपको याद रखना, रक्त तक ले जाना, ये इसका एक कार्य है, तो ये आपको याद रखना है। महिला प्रजनन दर का हिस्सा नहीं है, ये चार ऑप्शन बच्चों ने लिखकर बताया कि ये चार ऑप्शन थे। ये जो अभी दो दिन पहले जो मैंने आपको, दो या तीन दिन पहले जो मैंने आपको क्वेश्चंस कराए थे, मैराथन जो कराई थी उसमें ये क्वेश्चन ऐसे ही पूछा था और same as it is question उसी तरह से लिखकर आया है। आपको बताना है सही जवाब क्या हो जाएगा। मैंने आपसे कहा था कि जो क्वेश्चंस हैं ये आपके एग्जाम में आएंगे, ना कि भाई इससे पहले के भी जो क्वेश्चन कराए, बस जुम्मे की नमाज को छोड़ के, क्योंकि वो क्वेश्चन मैंने नहीं कराया है ना। बाकी के क्वेश्चन जो हैं आपके एग्जाम में डायरेक्ट पूछे गए हैं, इसलिए आपको मैराथन जो कराई है वो और जो आपका क्रैश कोर्स है science और gs का, उसे साथ में श्योर सिलेक्शन बैच को ज्वाइन जरूर करें, क्योंकि वहां से क्वेश्चन आपको डायरेक्ट क्लास में देखने को मिल रहे हैं। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? तो सही जवाब हो जाएगा आपका यूरेथ्रा। क्या हो जाएगा इसका जो आंसर हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका यूरेथ्रा। इसे कहते हैं मूत्रमार्ग। क्या कहते हैं? मूत्रमार्ग, ये इसका हिस्सा नहीं है। बाकी यूटेरस, बजाइना, फैलोपियन ट्यूब जो है, फैलो, फैलोपियन ट्यूब जो है, ये जो है प्रजनन में क्या करते हैं, प्रजनन प्रणाली का हिस्सा है, उसमें योगदान देते हैं। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। अवक्षेपण अपक्रिया कौन सी, अवक्षेपण अपक्रिया कौन सी है, ये आपसे पूछी थी, तो बच्चों ने जो लिखकर भेजी है, या फिर हो सकता है उन्होंने अपने हिसाब से लिखकर भेजी हो, पर वो हाँ अवक्षेपण अपक्रिया है, तो ये आपको याद रखना है कौन सी। तो याद रखिएगा जो अवक्षेपण अपक्रिया है, जैसे आपकी जिसे आप इसे कल मैंने आपको द्विविस्थापन जो अपक्रिया है उसके रूप में समझाया था, उसका एक एग्जांपल दिया था, और वही सेम जो है आज आपके अवक्षेपण अपक्रिया के रूप में आई है। जैसे एक जो है आपका AgNO3 की क्रिया अगर आप NaCl से कराएंगे तो Ag जो है Cl के साथ विस्थापित हो जाएगा, यानी कि AgCl, और जो सोडियम है Na जो है वो NO3 nitrate के साथ जो है क्या कर लेगा, क्रिया कर लेगा। तो ये आपको याद रखना है, या फिर उसके साथ विस्थापित हो जाएगा। तो ये जो है रिएक्शन आपकी अवक्षेपण अपक्रिया के रूप वाली जो है ये बिल्कुल सही हो जाएगी, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, किस संविधान संशोधन द्वारा पंचायती राज व्यवस्था, पंचायती राज व्यवस्था को संविधान में शामिल किया गया, ये आपको बताना है। आपको बताना है इनमें से कौन सा संविधान संशोधन था जिसके द्वारा पंचायती राज व्यवस्था को जो है क्या किया गया है, संविधान में शामिल किया गया है। तो ये आपको बताना, बताओ फटाफट से क्या हो जाएगा। याद रखिएगा ये भी मैंने बहुत बताया है, मैंने कहा था ये क्वेश्चन डायरेक्ट आएगा एग्जाम में और आ रहा है। और क्लास को आप सभी को शेयर जरूर करना है। क्या करना है, क्लास को आपको शेयर करना है तो शेयर कीजिए, साथ में आपको इसे लाइक करना है तो लाइक और शेयर आपको जरूर करना। किसी ने लिखा 86, 86 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट से क्वेश्चन आया है, वो है आपके 2002 का, जिसमें जो है शिक्षा के अधिकार को लेकर बात की गई है 21 ए जो कि आपके शिक्षा के अधिकार में जोड़ा गया है। साथ में आपका एक डीपीएसपी जोड़ा गया है आर्टिकल 45 ए, जिसमें 6 से कम उम्र के बच्चों के लिए प्रावधान करने की बात जो है की गई है। एक जोड़ा है आपका 51 ए जो कि है 51 ए में 11वां जो है आपका जो मौलिक कर्तव्य है वो जोड़ा गया है, जिसमें कहा गया है कि 6 से 14 बच्चों की जो उम्र है उन उम्र के लिए जो भी बच्चों के संरक्षक है या जो अभिभावक है उनका कर्तव्य है कि वह उन बच्चों को जो सा-, बुनियादी शिक्षा है उसे प्रोवाइड कराएंगे। तो ये आपको याद रखना है। ये कब है? तो याद रखिएगा ये है आपका तिहत्तरवां संविधान संशोधन, तिहत्तरवां seventy third constitutional amendment act कब का है? तो 1992। कौन सा? 1992। 1993 में एक और है, याद रखिएगा सेवेंटी फोर्थ, और वो है आपका नगर पंचायत से। तो ये आपको याद रखना है। इनको जो एक आर्टिकल में जो इन्हें बताया गया है वो आर्टिकल 243, ये है ग्यारहवीं अनुसूची में भाग नौ में, भाग नौ ग्यारहवीं अनुसूची, तो ये आपको याद रखना है। इनसे समिति, इनसे संबंधित कौन कौन सी समिति आपको पता है कमेंट में लिखकर बताइए। बढ़िया, इससे संबंधित कौन सी समितियां हैं जो बीच में है आपको कमेंट में लिखकर बतानी है, ठीक है। अगला, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के तहत निरोध और गिरफ्तारी से संरक्षण दिया गया है? तो याद रखिएगा यह है आपका आर्टिकल 22। कौन सा? आर्टिकल 22। तो ये आपको याद रखना है। इससे संबंधित एक चीज आगे है वो हम देखने वाले हैं। आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को व्यवस्थित किया गया है। जो आधुनिक आवर्त सारणी है इसमें तत्वों को व्यवस्थित किया गया है कैसे? तो याद रखिएगा जो आधुनिक है, जो वर्तमान में है, जो मोजले ने बनाई है, आधुनिक आवर्त सारणी का जनक किसे कहते हैं? मोजले को। उसको जो उसमें जो तत्व हैं उन्हें किस तरह से जो है आ, <clears throat> बनाया गया या प्रेजेंट किया गया, तो याद रखिएगा वो है आपके बढ़ते परमाणु क्रमांक के साथ। कैसे? बढ़ते परमाणु, बढ़ते परमाणु क्रमांक के साथ, ठीक है, इसके साथ जो है इन्हें व्यवस्थित किया गया है। तो ये आप सभी को याद रखना है। अशोक मेहता, बलवंत राय मेहता और सिंह भी और एक और है, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अगला देखो जो मैं बताने वाला हूं वो ये, ध्यान से सुनो। देखो कितने प्रकार के आ, आपके अधिकार हैं। तो जब संविधान था तब सात प्रकार के थे, फिर 1978 में जब चवालीसवां संविधान संशोधन हुआ तो संपत्ति का अधिकार को हटा दिया और उसे एक विधिक अधिकार बना दिया, तो टोटल बचे छह। समता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, सांस्कृतिक और शैक्षिक अधिकार और संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। कौन सा किस आर्टिकल के तहत है तो याद रखिएगा, जैसे जो ये है, ये है आपके आर्टिकल बारह से सॉरी चौदह से लेकर अठारह तक। क्या है? चौदह से अठारह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत, एक मिनट रुको, हाँ ये है आपका चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह और अठारह, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। जो चौदह से अठारह है इसके बीच बीच में क्या क्या है, तो याद रखिएगा कानून के समक्ष समानता या कानून के समक्ष समान संरक्षण जो है ये आर्टिकल चौदह में है, ठीक है। पंद्रह में है धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग, इसके आधार पर कोई भेदभाव नहीं करेगा।
सोलह में है आपके जो लोक नियोजन का अवसर है, जो लोक नियोजन के अवसर है उसमें समानता आपका सोलह है। सत्रह है आपका छुआछूत का अंत, तो ये आपको याद रखना है। कौन सा? अस्पृश्यता का अंत, हर रूप में चाहे कोई भी फॉर्म हो उसमें जो है उसे मिटाना है। और आपका उपाधियों का अंत ये है आपका अठारह, ठीक है। स्वतंत्रता का अधिकार किसके तहत है? तो याद रखिएगा ये है आपका 1922, और उसमें कई प्रकार की स्वतंत्रताएं जो है आपको दी गई हैं, जैसे व्यक्तिगत स्वतंत्रता, भारत भाषण और अभिव्यक्ति के अधिकार, यानी कि जो है अभिव्यक्ति को व्यक्त करने का अधिकार आपको दिया गया है, शांतिपूर्ण ढंग से जमा होने का अधिकार है, संगठित होने का अधिकार है, भारत में कहीं भी आने जाने का अधिकार है, भारत के किसी भी हिस्से में रहने बसने का अधिकार है, किसी भी पेशे को चुनने व्यापार करने का अधिकार है, अपराधों के लिए दोष सिद्धि से संरक्षण आर्टिकल 22, ये आपको याद रख, सॉरी 20, और जीवन की रक्षा और दैहिक स्वतंत्रता याद रखिएगा, शिक्षा और अधिकार ये 21 ए, अभियुक्तों और सजा पाए जाने का अधिकार यानी कि ये जो है आपका, ठीक है, निरोध और गिरफ्तारी से संरक्षण ये आपका 22 है, तो ये आपको याद रखना है। शोषण के विरुद्ध अधिकार में क्या दिया है? मानव और दुर्व्यवहार और बंधुआ मजदूरी, ठीक है, जोखिम वाले कामों में बच्चों 14 से कम उम्र के बच्चों को जोखिम वाले कामों में नहीं लगाया जाएगा आपका 24, और जो आपकी बंधुआ मजदूरी है या बलात्श्रम जो है या जो आपका ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो है ये आर्टिकल 23 में। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार इसके अंतर्गत क्या क्या है? आस्था और प्रार्थना की आजादी दी गई है, धार्मिक मामलों के प्रबंधन की दी गई है, किसी विशेष धर्म की अभिव्यक्ति के लिए अदायगी का कर और आपके कुछ संस्था और धार्मिक उपासना वगैरह इनसे संबंधित कर। शैक्षिक अधिकार दिए गए हैं आपके उनतीस तीस में, तो ये आपको याद रखना है। और संवैधानिक उपचार एक तरफ है आपके गैर नागरिकों को प्राप्त अधिकार, मतलब इसके अलावा याद रखिएगा गैर नागरिकों, ये आपको पीडीएफ में मिल जाएगा, ठीक है। गैर नागरिकों यानी कि जो ये लिखने हैं ये एग्जाम में आएगा, गैर नागरिक और जो आपके मौलिक अधिकार है ये आपके एग्जाम में आएंगे। आपको जो यहां पर याद रखना है जो गैर नागरिक हैं इनका कहने का मतलब यह है कि जो विदेशी हैं उन्हें कौन कौन से अधिकार प्राप्त है, इसको छोड़कर बाकी सिर्फ और सिर्फ भारतीयों को प्राप्त है, तो यह आपको याद रखना है, ठीक है। सोडियम बाइकार्बोनेट की क्रिया जो है किससे करानी है? सोडियम बाइकार्बोनेट, इसकी क्रिया किससे करानी है? जल से करानी है। सोडियम बाइकार्बोनेट की क्रिया जो है किससे करानी है? जल से करानी है, तब जो है सॉरी सोडियम बाई नहीं, सोडियम कार्बोनेट, क्या है? सोडियम कार्बोनेट की क्रिया जल से कराएं तब क्या प्राप्त होता है, ऐसा आपसे क्वेश्चन पूछा गया था। तो याद रखिएगा इसमें प्राप्त होता है आपका सोडियम बाइकार्बोनेट, यानी कि जो आपका बेकिंग सोडा है वो, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। और साथ में जो आपको प्राप्त होगा ये प्राप्त होगा आपका NaOH। क्या प्राप्त होगा? NaOH। तो ये आपको याद रखना है। क्या प्राप्त होगा? बेकिंग सोडा और कास्टिंग सोडा। क्या हो जाएगा? बेकिंग सोडा और कास्टिंग सोडा, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। तीसरी पंचवर्षीय योजना का समय काल क्या है? तो याद रखो ये पंचवर्षीय योजना है, पहली है इक्यावन से छप्पन, दूसरी है छप्पन से इकसठ, तीसरी है इकसठ से छियासठ। कौन सी? तीसरी है आपकी 1961 से छियासठ तक, और इसे कहते हैं गॉड गिल।
परियोजना या गॉडगिल योजना, परियोजना नहीं सॉरी, गॉडगिल योजना। सेकंड को क्या कहते हैं? सेकंड है महालनोबिस, जिसमें क्वेश्चन आपका कल पूछा गया था, जो कि भारी उद्योग और किससे संबंधित है और जो आपके भारी उद्योगों के विकास वगैरह से जो है वो संबंधित है, ठीक है। चौथी जो इसके बाद योजना अवकाश था छियासठ से उनहत्तर के बीच में, चौथी है उनहत्तर से चौहत्तर, पांचवी है चौहत्तर से उनासी, रोलिंग प्लान आया वो आपका अठहत्तर से अस्सी, मतलब ये भी जो है जो आपका अवकाश योजना है ना, अवकाश मान सकते हैं इसे, इसमें कुछ और प्लान था पर पंचवर्षीय योजना नहीं थी। छठे में है अस्सी से पिचासी, सातवीं है पिचासी से नब्बे, इसके बाद वार्षिक योजना आई है और इसमें भी पंचवर्षीय योजना नहीं आई है। आठवीं आई है बानवे से सत्तानवे तक, नौवीं सत्तानवे से दो हज़ार दो, दसवीं दो हज़ार दो से सात, ग्यारहवीं दो हज़ार सात से बारह और बारहवीं दो हज़ार बारह से दो हज़ार सत्रह। इसके बाद नहीं आई है क्योंकि जो योजना आयोग है उसे समाप्त कर दिया गया था और नीति आयोग बना दिया था एक जनवरी दो हज़ार पंद्रह को, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। कौन सी क्लोर क्षार अपक्रियाएं, कौन सी क्लोर क्षार अपक्रिया है ये आपसे एग्जाम में पूछा गया है, तो जो ऑप्शन दिया गया था आपको तो याद रखिएगा जो ऑप्शन दिया है वो आपकी NaCl से जो है H2O की क्रिया कराई है। क्या है? NaCl की क्रिया अगर आप H2O से कराएंगे तो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगी आपकी क्लोर क्षार अपक्रिया। इसमें आपको क्या मिलेगा तो याद रखिएगा, एक तो आपको NaOH मिल जाएगा, एक आपको मिल जाएगी CO2 यानी कि क्लोरीन गैस, तो ये आपको याद रखना है। साथ में आपको हाइड्रोजन, क्या हाइड्रोजन यानी H2 ये मिल जाएगी, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। बाकी आप इसे बैलेंस कर सकते हैं, बैलेंस करना मैंने आपको सिखाया ही है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन है आपका ये 2004 में कौन सी भाषा को शास्त्रीय भाषा का दर्जा दिया गया। मैंने आपको पूरी छह शास्त्रीय भाषाएं जो हैं वो लिखकर बताई हैं, साथ में कौन सी कब जोड़ी गई है ये भी आपको कमेंट में लिखकर जो है मतलब मैंने बताया है, आपको कमेंट में लिखकर बताना है कौन सी भाषा जो है कब जोड़ी गई है, शास्त्रीय भाषाएं कितनी है ये आपको लिखकर बतानी है। देखो मैं भी लिख रहा हूं, तुम भी लिखो। जैसे तमिल, कौन सी पहली है आपकी तमिल, कब जोड़ी गई है तो ये जोड़ी गई है आपका 2004 में। इसके बाद आती है आपकी संस्कृत, कौन सी, इसके बाद आती है आपकी संस्कृत, संस्कृत को कब जोड़ा गया है तो याद रखिएगा फिर इसे जोड़ा गया है 2005 में। इसके बाद आती है आपकी तेलुगु और कन्नड़, कौन सी, तेलुगु और कन्नड़, और इन दोनों को कब जोड़ा गया है तो रुको एक मिनट, नहीं सही है, ठीक है, तेलुगु और कन्नड़ इन्हें कब जोड़ा गया तो याद रखिएगा ये है आपका 2008, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद बची आपकी मलयालम, कौन सी मलयालम, मलयालम। इसे कब जोड़ा गया है? तो याद रखिएगा इसे भारतीय संविधान में जोड़ा गया है 2013 में, सॉरी भारत ने जो शास्त्रीय भाषा है इसे दर्जा दिया है 2013 में। और फिर जो आपकी उड़िया है, उड़ीसा की, इसे जो है 2014। तो बाकी के भी पूछ सकता है, तो ये आपको याद रखना है। पूछ रहा है अम्ल और क्षार की अगर क्रिया करवाएं तो क्या मिलेगा? क्या पूछ रहा है? अम्ल और क्षार की अगर क्रिया करवाते हैं तो क्या मिलेगा, ये आपको बताना है। जैसे अम्ल और क्षार की क्रिया कराएं तो क्या हो जाएगा, मान लो HCl और NaOH की क्रिया कराएं, ठीक है, तो क्या मिल जाएगा? एक मिल जाएगा लवण NaCl, ये क्या है? ये है लवण, तो ये आपको याद रखना है। इसके अलावा क्या मिल जाएगा? NaCl और एक बच जाएगा जल। क्या प्राप्त हुआ? क्या प्राप्त हुआ अगर इसकी क्रिया कराई तो? तो याद रखिएगा इसकी क्रिया कराने पे जो आपको प्राप्त हुआ है वो हुआ है आपका लवण और जल, लवण और जल। इस अपक्रिया को क्या कहते हैं? तो याद रखिएगा इसे कहते हैं उदासीनीकरण। अब अपक्रिया कौन सी? उदासीनीकरण क्रिया, तो ये आपको याद रखना है, इसे उदासीनीकरण अपक्रिया भी जो है कहा जाता है, तो ये आपको याद रखना है। धुआंधार जलप्रपात का निर्माण किस नदी पर है? जो ये जो धुआंधार जलप्रपात है ये किस नदी पर है? तो याद रखिएगा नर्मदा पर। किस पर? नर्मदा पर है, तो ये आपको याद रखना है। नर्मदा नदी किस नदी से निकलती है? कमेंट में लिखकर बताओ, सॉरी किस पहाड़ी से निकलती है, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना। किस पहाड़ी से जो है नर्मदा नदी निकलती है, कहां बहती है, किन किन राज्यों में बहती है, कहां ये गिरती है, क्या ये डेल्टा बनाती है या नहीं, इसकी हैंडमेड नदी कौन सी है और वो नदी कहां से निकलती है और कहां किस ओर बहती है, और आपको ये भी बताना साथ में कि कहां जो है वह गिरती है और वो डेल्टा बनाती है या नहीं, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है। अच्छा एक चीज और बताओ, जहां से नर्मदा नदी निकलती है वहां से कोई और भी नदी निकलती है जो इसकी विपरीत दिशा में बहती है, अगर निकलती है तो कौन सी? कृष्णा नदी का उद्गम कहां से हुआ है? तो याद रखिएगा महाबलेश्वर से हुआ है। कहां से? महाबलेश्वर की पहाड़ियों से जो है इसका उद्गम जो है ये हुआ है, तो ये आपको याद रखना है। अब तक मैंने आपको बताया था कि इसका जो मतलब ये भी बताया है जो मैं अब बताने वाला हूं आपके gs का जो आपका क्रैश कोर्स था उसमें, इसके अलावा अभी मैं आपको रिपीट कर देता हूं जिससे कि दोबारा क्वेश्चन पूछे तो आप जो है जवाब दे पाए। महाबलेश्वर के अलावा त्र्यंबकेश्वर पहाड़ी से कौन सी नदी निकलती है कमेंट में लिखकर बताओ। ब्रह्मगिरी से कौन सी नदी निकलती है कमेंट में लिखकर बताओ। साथ में यह बताओ जो पेन्नार नदी है, जो पेन्नार नदी है यह किस राज्य में बहती है कमेंट में लिखकर आपको बताना। अच्छा एक और जो मैंने उसी दिन बताई थी बैगई है ना, ये नदी कहां बहती है यह भी आपको कमेंट में लिखकर बताना। यहां पर आपको बताने वाला हूं जो आपका महाबलेश्वर है, कृष्णा नदी के अलावा और कौन कौन सी नदियां जो हैं यहां से निकलती हैं। तो याद रखिएगा एक तो आपको याद रखनी है सावित्री, एक आपको याद रखनी है गायत्री, एक आपको याद रखनी है कोयना और एक आपको याद रखना है बरना। ये नदियां भी कहां से निकलती हैं? याद रखिएगा महाबलेश्वर की पहाड़ियों से जो है ये नदियां निकलती हैं, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। आ, किसी ने लिखा है डेल्टा बनाती है, गधेड़े कब तक कब तक ऐसे ही फालतू की जो हरकतें ये करते रहोगे? कितनी बार बताया, ये डेल्टा नहीं बनाती है, ये ज्वार नदमुख या एस्चुरी जो है वो बनाती है। ताप्ती भी सेम इसके बिल्कुल समानांतर बहती है और एस्चुरी बनाती है। इसी के जो यहाँ से नर्मदा नदी निकलती है उसी से विपरीत दिशा में ये पश्चिम, पूरब से पश्चिम बहती है, वो पश्चिम से पूरब की ओर बहती है। सोन नदी गंगा की सहायक नदी है, याद रखना, ठीक है। किस अम्ल को म्यूरिएटिक अम्ल भी कहा जाता है? तो यह है आपका हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। कौन सा? हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, तो यह आपको याद रखना है। अच्छा, मानव शरीर के किस हिस्से से हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो है स्रावित होता है? जो आपका जो उधर है इसमें कौन सा ऐसा अंग है जो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल को स्रावित करता है, छोड़ता है, ये आपको कमेंट में लिखकर बताना है, ठीक है। ब्लीचिंग पाउडर का उपयोग किस लिए किया जाता है? तो याद रखिएगा जो ब्लीचिंग पाउडर है पानी को शुद्ध करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। किसके लिए? पानी को शुद्ध करने के लिए जो है इसका उपयोग किया जाता है, साथ में क्लोरीन के निर्माण के लिए। किसके लिए? ब्लीचिंग पाउडर होता है क्या? सी ए ओ सी एल टू, यही होता है ना ब्लीचिंग पाउडर, जिसे ब्रंजक चूर्ण भी कहते हैं ना। ये साथ में क्लोरीन को प्राप्त करने का एक अच्छा साधक है, क्लोरीन जो गैस है इससे प्राप्त की जाती है। इसके अलावा ये ऑक्सीकारक एजेंट के रूप में काम करता है। लिख दूं क्या? चलो लिख ही देता हूं। जल शुद्धिकरण में, किसमें? जल शुद्धिकरण, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। और आपका इसके अलावा ऑक्सीकारक एजेंट, किसके? ऑक्सीकारक एजेंट के रूप में काम करता है, तो ये आपको रखना है। कपड़ों में विरंजक के रूप में, कपड़ों के लिए विरंजक का काम करता है, कपड़ों को जो है ब्लीच करने में जो है ये काम आता है। इसके अलावा आपको याद रखना है ये क्लोरीन गैस, किसके लिए? क्लोरीन गैस जो है उसके उत्पादन में, ठीक है, क्लोरीन उत्पादन में भी जो है ये प्रयोग किया जाता है, तो ये आपको याद रखना है। अग्न्याशय जो है एच सी एल को जो है क्या करता है? छोड़ता है, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। इसके अलावा हाँ चलिए बढ़िया, हाँ तो ये थे आज के क्वेश्चन। इसके बाद जो बैगई है ये कहां पर है? तो याद रखिएगा ये है नीचे तमिलनाडु के पास, तो ये आपको याद रखना है, ठीक है। पेरियार नदी कहां बहती है? पेरियार और पेन्नार नदी कहां बहती है, ये आपको बताना है। इसके बाद जो क्वेश्चंस हैं वो आपके करंट अफेयर के क्वेश्चंस हैं और अश्विनी सर जो है उन क्वेश्चंस को कराएंगे। तो इस बार जो है अश्विनी सर का स्वागत कर दीजिए, वो आपको जो है करंट अफेयर के क्वेश्चन कराने वाले हैं। एक चीज और जो आपको यहां पर याद रखनी है वो ये याद रखनी है कि आप सभी के लिए रेलवे ग्रुप डी के पर जो है आपके लिए श्योर सिलेक्शन बैच चलाया जा रहा है। ये रिकॉर्डेड बैच है, PDF best content doubt session मिलेंगे, फुल कोर्स है ये आपका 399 में आप इसे ज्वाइन कर सकते हैं। ये वो नंबर है जिस पर फोन करके आप अपनी सारी समस्याओं का समाधान पा सकते हैं। एक चीज और जो आपको याद रखनी है, यहाँ पर जो science है आपकी, ये आपकी जीरो से एडवांस, क्या जो science है ये जीरो से एडवांस लेवल की जो है कराई जा रही है और आपको कराई गई है, रिकॉर्डेड है, कराई गई है प्रॉपर आपको जो है आपके लिए ही स्पेशल मुखर्जी नगर के स्पेशल टीचरों से जो एक्सपीरियंस टीचर हैं, जिन्होंने जो है आप जो जिनका एक्सपीरियंस बहुत तगड़ा है, अब कहूँ बहुत लंबा एक्सपीरियंस है, उनसे जो है ये कराया गया है। तो इसे एक बार आप सभी को जरूर ज्वाइन करना है। डायरेक्ट क्वेश्चन जो कॉन्सेप्ट वाइज क्वेश्चन है वो सब आपको यहाँ से मिल जाएंगे। बाकी gs का क्रैश कोर्स और science का क्रैश कोर्स और मैराथन जो आपको कराई गई है उन्हें आपको जरूर कर लेना है ना। अश्विनी सर आ रहे हैं, अश्विनी सर जो है आपको कराएंगे क्वेश्चंस आपके करंट अफेयर के, तो इस क्लास के साथ जो है आपको जरूर जुड़ना है। तो अश्विनी सर को मैं बुलाने वाला हूं, ठीक है। तो अश्विनी सर जो है अब आपको आगे क्लास कराएंगे। अश्विनी सर को जो है आ, कम कमेंट में लिखकर जो है अश्विनी सर का स्वागत कर दीजिए। चलिए बढ़िया।